सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेग्नोलोजी वीडियो टेक्टिक लिए कोशिक है और अब लोगो को बताऊंगा कौन कौन सा फीचर्स में आपको मीवाइन ग्लोबल स्टेवल रॉम का अपडेट मिलेगा कबसे मिलेगा अगर आप मिल माइन ग्लोबल आटव में है तो आप कैसे वीडियो रवम में सटेवल और अबधेटन का असके है तो नमस्के दूस्तों मैं को रोच लगया बिडियो शुरू करता है तो दोस्तो सबसे पहले आप लोग को बता रहेता हूँ यह MIUI 9 Global Stabil Gram का फास्ट ऑफिश्याल अपडेट है और यह वार्शन का नाम है MIUI 9 9.0.3 Global Stabil Gram दोस्तो MIUI 9 Global Stabil Gram का ऑफिश्या रोल आउट आज से यानि नवर्म मद 3 2017 से शुरू हो जाएगा और कौन-कौन से डिवाइसे में आपको MIUI 9 का अपडेट मिलेगा तो complete MIUI 9 Stabil Gram Comparable Devices का लिस्ट आभी आप स्कीन से देख सकते है वाट दोस्तो सबी डिवाइसे में एक ही साथ MIUI 9 Global Stabil Gram का अपडेट नहीं मिलेगा जैसे कि MIUI 9 Global Video Rum का रोल आउट हुआ था डिफरेंट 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 बैच में तो वैसे ही MIUI 9 Stabil Gram का भी अपडेट एक एक करके सबी डिवाइसे में मिलेगा सबसे पहला बैच में है लेट भी Note 4, Mi Max 2, Mi Mix 2 यह सब डिवाइसे में आपको MIUI 9 Global Stabil Gram का अपडेट मिलेगा 3rd November यानि आद से अब इसी के साथ जिस डिवाइसे में औरेडी Android Nougat का अपडेट मिल चुका है वो सब डिवाइसे में MIUI 9 Global Stabil Gram का अपडेट 20 November 2017 का पहले ही मिल जाएगा और उसके बाद बाकि जो भी रेश्ट अप डिवाइसेस है जिसमें अभी तक Android मास में लूँ या तो Android Lollipop version है तो बहुत सब डिवाइसे में November या तो डिशन मर का शुरू से MIUI 9 का official OT update मिलना शुरू हो जाएगा आप जिन लोगों नहां औरेडी MIUI 9 Global Vita Rom में अपडेट कर लिया है वीडियो डेस्क्रिप्शन चेक कीजिए आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा और अगर आप MIUI 8 का stable rom यूज कर रहा है तो आभी आप लोगों को कुछ भी करने का जरूद नहीं है आप्डेट के लिए OT update का थूँ आपको MIUI 9 Global Stable Rom का अपडेट मिल जाएगा और आप डिरिकली अपडेटर रैप से MIUI 9 Stable Rom को अपडेट कर सकते हैं और आभी क्या भी Redmi Note 4 में अगर आप MIUI 9 Stable Rom का अपडेट करने चाहते हैं MIUI 9 Global Stable Rom का features के बारे में और Redmi Note 4 में MIUI 9 Global Stable Rom का first look के बारे में क्योंकि मैं और रेडी MIUI 9 Global Stable Rom को इंस्टल कर चुका हूँ मेरा Redmi Note 4 में तो दोस्तो MIUI 9 Global Stable Rom में आपको बहुत सरे new features मिलेगा सबसे बड़ा बात है कुछ new features जो आभी तक MIUI 9 Global Bit Arm में नहीं है वो आपको MIUI 9 Stable Rom में पहले ही मिल जाएगा सारे के सारे features आपको एक साथ नहीं मिलेगा धीरे-धीरे आड़ हो जाएगा जैसे की Smart Assistant जो की Global Stable Rom के लिए renamed है as a quick shortcut feature उसके बाद quick reply form, notification bar, etc. तो दोस्तो सबसे पहले fast impression में MIUI 9 Global Stable Rom MIUI 9 Global Bit Arm के जैसा बहुत ही अच्छा से optimized है बहुत ही smooth है और application fast open हो रहा है app launching speed और home screen loading speed काफी अच्छा smooth है Redmi Note 4 में Android version है Android Nougat 7.0 और यहापे split screen का feature और और यहापे split screen का feature और और यहापे split screen का feature आपको मिल जाएगा तो यहापे MIUI 9 Stable Rom में भी Redmi Note 4 and others Android Nougat में updated devices पे split screen का feature मिल जाएगा और बिलो Android Nougat में जो भी devices है उसमे split screen का feature बात में आ सकता है और आपको latest Android security patch का update भी मिलेगा 1st October 2017 का तो दोस्तों उसके बाद अभी आपको वही दो official MIUI 9 का theme मिलेगा default MIUI 9 theme and limitless theme और MIUI 9 official default theme में same MIUI 9 beta rom के जैसे यहापे animated icons है उसके बाद MIUI 9 beta rom के जैसा simple home skin editing some of new home skin transaction effect volume bottom में silent mode, dnd mode का feature भी है lock skin में left to right side में swipe करेंगे तो यहापे आपको MI home, MI remote and torch को on up करने के लिए भी option आपको यहापे मिल जाएगा उसके बाद security app में latest MIUI 9 beta rom के जैसे सारे के सारे फीचर सबको यहापे मिल जाएगा MIUI stable rom में भी payment and virus का feature, separate block list rule setup and speed boost का feature भी मिल जाएगा smoothly gameplay करने के लिए calendar app में आपको सारे के सारे card का feature भी मिल जाएगा जैसे कि MIUI 9 beta rom में मिलता है weather app में और detailing weather report मिलेगा gallery app में new photo editing tools भी मिलेगा उसके बाद additional setting का अंदर आपको new bottom and gister shortcut का option भी आपको यहापे मिल जाएगा इसे आप अलग-अलग various custom gister को set कर सकते है buttons को अलग-अलग functions के लिए आप configure कर सकते है अभी अगर quick ball feature on रहेगा और उसका 3 seconds तक कुछ भी use नहीं होगा तो quick ball skin का side में automatically disappeared हो जाएगा जो feature MIUI 9 beta ROM में भी है उसके बाद new redesigned theme app और शाद में कुछ new ringtones, new wallpapers and new themes भी आपको मिलेगा उसके बाद आपको screen recording का app भी मिल जाएगा MIUI 9 stable ROM में भी जिसको भी use करके आप screen record कर सकते हैं और इसे हिलाब में MIUI 9 stable ROM में काफी सारे major bugs को fix किया गया है यहापे आप देख सकते हैं यहापे lots of bug fixes जो की काफी अच्छा है and obviously battery optimization and battery backup is better now तो दोस्तो overall maximum MIUI 9 beta ROM का feature आपको MIUI 9 stable ROM में भी मिल जाएगा और आगे और भी new interesting others features MIUI 9 global stable ROM में आने वाला है जैसे की MI DROP app, new video player app, app valued smart assistant, quick reply from notification bar etc stay tuned for more interesting update तो दोस्तो वीडियो अच्छा लागये तो वीडियो को like and share किजिए और आप चाहे तो मेरे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं So one second this is Koshi Kher and see you in the next one Thank you guys, thanks a lot for watching, bye